उत्तर प्रदेश में होने जा रहे विदान सभा चुनाओ ने इन दिनों सियासी पारा चड़ा दिया है जी हाँ यूपी की दस विदान सभा सीटों पर उपचुनाओ होना है और इसके लिए एंडी और इंडिया ब्लाग दोनों ने कमर कसली है हालिया लोकसभा चुनाओ में बीजेपी को यूपी में करारी हार का सामना करना पड़ा था जिसके चलते ये उपचुनाओ योगी सरकार के रिए बहुत एहम है सियम योगी आतित्यानात ने उपचुनाओ की कमान अपने हातों में ले ली है बीजेपी के राष्ट्रिय संगठन महामंत्री बी एल संतोष और समाजवार्दी पार्टी के प्रमुक अखलेश्यादव ने चुनाओ की तयारियां शुरू कर दी है तो आये जानते हैं कि वो कौन सी दस सीटे हैं जिन पर सियम योगी और अखलेश्यादव की साख दाओ पर लगी हुई है और क्या है इस बार का सियासी समी करण यूपी उपचुनाओ की इन दस सीटों की बात करें तो करहल, मिलकीपूर, कटहरी, कुंदरगी, गाजियाबाद, सीसामाउ, मीरापूर, फूलपूर, मजवा और खैर की सीटों पर एंडिये और इंडिया ब्लॉक की कड़ी टकर देखने को मिलेगी यूपी की इन दस विधान सभा सीटों पर उपचुनाओ की तैयारियां जोरो पर है मीरापूर से रालोत के चंदर चौहान फूलपूर की सीट से बीजेपी के प्रवीर सिंग पटेल जबकी मजवा सीट से बीजेपी संयोगी निशात पार्टी के डॉक्टर विनोध बिन जीते थे और खैर सीट से अनुप प्रधान वालमी की विधायक चुने गए थे ये भी खबर है कि करहल सीट पर अखलेश अपने भती जेतेज प्रताप को मैदान में उतार सकते हैं इसके अलावा मिलकी पुर और कानपूर का सी सामाउ भी सपा की मजबूत सीटे रही है NDA और इंडिया ब्लाक दोनों ही गडबंदन पूरी ताकत जोंक रहे हैं जिसके चलते बीते दिनों उन्होंने 15 मंतरियों की टीम बना कर उन्हें उमीदवारों के चयन की जम्मेदारी दी थी और फिर वो खुद भी चुनाव प्रभंदन की तैयारियों में जुट गए हैं इससे पता चलता है कि वे इन चुनावों के लिए कितने संजीदा हैं वहीं 12 साल बाद प्रदेश में जीत ने सपा अध्यक्ष अकलेश यादव और उनके गटबंदन को उत्साहित कर दिया है और वो भी उप्चुनाव की रन्नी दियां बनाने के लिए अपने दफतर में जम गए हैं और किसका सियासी भवश्य समड़ता है